क्या लिखा है, जमाना खिलाफ हो मुझसे क्या फर्क पड़ता है। जय हिंद भाई सभी को, कैसे हैं सारे के सारे। तो आज ये आज की इस क्लास के अंदर में हम लोग बात करेंगे कोडिंग और डिकोडिंग, जो कि एक रीजनिंग का चैप्टर है, और इस बार पूरा का पूरा चीजें समझाऊंगा, रीजनिंग का हर एक चैप्टर मैं आपको बताऊंगा। तो आज ये शुरू करते हैं, आज की इस क्लास में हम लोग कोडिंग डिकोडिंग के ऊपर में बात करेंगे, ठीक है। कोडिंग और डिकोडिंग में टोटल चार टाइप के सवाल पूछे जाते हैं, मतलब चार टाइप होता है। एक होता है लेटर कोडिंग, दूसरा होता है नंबर सिंबल कोडिंग, और तीसरा होता है वर्ड कोडिंग, और चौथा चौथा होता है कंडीशन कोडिंग, ठीक है। इसके अंदर से टोटल नौ टाइप के सवाल बनते हैं जो मैं आपको आगे बताऊंगा। और आज के अभी इस क्लास के अंदर में कोडिंग और डिकोडिंग के सवालों को करने के लिए हमें सबसे ज्यादा जरूरी है इस चैप्टर में मतलब महारत हासिल करने के लिए हमें ए बी सी डी का जो ये अल्फाबेट पूरा का पूरा होता है इसका सभी का प्लेस वैल्यू याद होना चाहिए। तो आज की इस वीडियो के अंत तक आपको खड़ा खड़ा सभी चीजें याद करा दूंगा, प्लेस वैल्यू भी याद करा दूंगा, ऑपोजिट भी याद करा दूंगा और प्रैक्टिस भी कराऊंगा इस क्लास के अंदर में कि आपको किसी भी चीज को देखकर कैसे प्रैक्टिस करते हैं वो, ठीक है। तो आज ये शुरू करते हैं। ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप ए बी सी डी का एक भी अक्षर का कोई प्लेस वैल्यू नहीं जानते। देखिए अगर आप हमें जानते हैं तो हमारे आसपास अगल बगल हमारे दोस्त को एक दो को तो जानते ही होंगे, ठीक है। तो उसी प्रकार से आप यहाँ पर एक चीज समझ लीजिए भाई कि ये जो ए है, ये मेरा आता है एक नंबर पे, सभी को मालूम है ए, और जो अंतिम का जेड है, टोटल लेटर कितना है छब्बीस, तो जेड मेरा छब्बीस हो गया। यहाँ पर किस बात को दिक्कत, ये मेरा एक पे होता है और जेड मेरा छब्बीस पे होता है। उसके बाद वाई जो होता है छब्बीस का आगे कौन है, वाई है, तो ये हो जाता है पच्चीस, ठीक है। सभी चीजें बताऊंगा। उसके बाद देखिए ये एक्स, एक्स कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक्स में ऐसे ऐसे दो डंटे पड़े हैं, दो लिख दिया, चार को चार भाग में काट दिया तो चार लगा सकते हैं। एक्स आपको पता चल गया कि एक्स ऐसे ऐसे बना है, दो बड़ा डंटी दिए तो दो हो गया, चार डिवाइड किया तो चार हो गया। उसी प्रकार से डब्ल्यू इसके आगे है तो तेईस आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको एक चीज याद रखना है, इजोटी, E J O T Y, इजोटी, ये क्या है, ये पांच पांच के टेबल में रिपीट करता है, ठीक है। जैसे ई मेरा पांच नंबर पे आ जाएगा, ई पांच पे, जे मेरा दस पे आ जाएगा, ओ मेरा पंद्रह पे होता है, टी मेरा बीस पे होता है और वाई मेरा पच्चीस पे होता है, ठीक है भाई। अब देखिए आप इसको कैसे याद रख सकते हैं, जैसे ई मेरा पांच पे है, जैसे यहां पर देखिए यू, यू जो है, यू मेरा कितना होता है, यू मेरा इक्कीस पर होता है, यू मेरा इक्कीस होता है, यू इक्कीस पे, यू से एक याद रख सकते हैं इक्कीस, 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 इक्कीस का मतलब यू कितना हो गया इक्कीस, you give me इक्कीस, इस प्रकार की चीजें से आप इसको याद रख सकते हैं। तो यू मेरा इक्कीस हो गया, तो इसका अगला वाला क्या होगा, अगर ई इक्कीस है तो वी क्या होगा, वी से विवाह होता है, हम दो हमारे दो, वी से विवाह, विवाह का मतलब हम दो हमारे दो, तो ये भी मेरा बाईस पे हो गया। यहाँ तक किसी बात की किसी को दिक्कत। अब देखिए अब आते हैं, जैसे एक ए मेरा एक पे होता ही है, बी मेरा दो पे होता है, सबको मालूम है, सी मेरा तीन पे होता है और डी चार पर, ठीक है। और ई आपको बताया कि ई मेरा इजोटी पे आता है, जिसको आपको पांच ध्यान रखना है, पांच। उसके बाद देखिए एफ, एफ का मतलब होता है फिक्स, अब फिक्स से ही आप इसको रिलेट कर देंगे सिक्स से, अगर इसको उल्टा करके ऐसे मिला दिया जाए तो उल्टा ये छह बन जाएगा, तो ये छह नंबर पे आता है, ठीक है। और ये जो जी है, जी से आप यहाँ पर एक चीज इसको बना सकते हैं, जी जो नंबर है इससे आप एक चीज बना सकते हैं, जी से बना सकते हैं। देखिए जी से यहाँ से सात बन जाएगा, तो जी सेवन एक चैनल होता है जिसमें सीरियल वगैरह देता है, तो जी मेरा कितने पे आ गया, सात नंबर पे जी आ गया, ठीक है।
अब एच क्या, एच को क्या कुछ छेड़छाड़ कर सकते हैं? आप बोलेंगे बिल्कुल भैया, देखिए एच को अगर ऊपर से ऐसे मिला देंगे और ऐसे मिला देंगे तो कुछ ये इस रूप का रूप ले लेगा, तो एच मेरा आठ पे आ जाता है, ठीक है। नौ देखिए आई जो है, आई एक ऐसे भी होता है, कहाँ लिखूं मैं यार, आई आप यहाँ पर देखिए, आई एक ऐसे भी आई होता है, ऐसे होता कि नहीं, जैसे आपने देखा होगा कई बार I N D I A India ऐसे आई लिखा जाता है, तो आई यानी कि आई ऐसे होता है, ये नौ की तरह दिख रहा है, तो आई मेरा नौ पे हो गया। और जे आपको बताया कि जे इजोटी के मदद से आपको याद रखना है, ई पांच पे जे हो जाएगा तब दस पे, ठीक है, या अगला वाला आई नौ पे तो जे कितना हो जाएगा, दस पे हो जाएगा। अब देखिए, अब ये जो के है, के से आपको याद रखना किंग्स इलेवन पंजाब, जो कि आईपीएल का एक टीम है, के X I P, K X I P king ये इलेवन है, Kings eleven Punjab, Kings eleven Punjab जिसका कप्तान आपको पता होना चाहिए, के राहुल, पता होगा नहीं होगा वो कोई मैटर नहीं करता। लेकिन देखिए ये के मेरा कितना पे आ गया, के मेरा आ गया ग्यारह पे। जैसे के आपको ग्यारह पता है तो उसका अगल बगल आपको पता होना चाहिए, तो के ग्यारह तो एल मेरा बारह हो जाएगा। उसी प्रकार से एम जो है, एम आप ऐसे याद रख सकते हैं कि एक गाना है या फिल्म, मैं मैं ही मैं तेरा हीरो हूं, या इस प्रकार से मैं तेरा हीरो, मैं तेरा हीरो, तेरा का मतलब तेरा नहीं, तेरा का मतलब ये वाला तेरा का बात कर रहा, मैं तेरा हीरो। तो यहाँ पर एम मेरा कितना हो गया तेरह पे। और जैसे आपको एम पता चल गया, एम जैसे ही तेरह पता चल गया तो उसका अगला पिछला आगे आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे। तो एम अगर तेरह है तो एन कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगर आप मेरे घर पे आएंगे तो आपको हम रसगुल्ला खिलाएंगे, लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि रसगुल्ला मिलता है ऐसे अगर खाएंगे तो पंद्रह रुपया, पंद्रह रुपया यानी कि ओ हो गया मेरा पंद्रह। और अगर प्लेट में लेके आपको देंगे, पी से प्लेट में लेके आपको देंगे तो वो हो जाता है सोलह रुपया। कितना हो गया, सोलह रुपया। तो पी मेरा सोलह और ओ मेरा पंद्रह, ठीक है भाई, उम्मीद करें याद हो गया, सभी प्रैक्टिस कराऊंगा आपको। अभी देखिए क्यू जो है सोलह हो गया तो क्यू मेरा कितना हो जाएगा, सत्रह पे आ जाएगा, इसमें किसी बात की समस्या। आप देखिए आर है, आर को क्या कुछ छेड़छाड़ कर सकते हैं, आप बोलेंगे भैया देखिए आर को कुछ इस प्रकार से मिला देंगे, आर को तो ऐसे आठ बन जाएगा, तो आठ तो पहले ही वहां पर हो चुका है एच, तो आठ ले नहीं सकते, तो इसका आगे एक लगा दीजिए, अर्थात आर मेरा कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। उसी प्रकार से एस, एस मेरा कितना है, एस को अगर ऐसे मोड़ देंगे थोड़ा सा तो ये नौ का रूप ले लेगा, लेकिन नौ तो हम लिख नहीं सकते क्योंकि आई को नौ लिख रखा है, तो इसका आगे एक लगा दीजिए। तो एस मेरा उन्नीस पे, आर मेरा अट्ठारह, टी से आपको बताए नहीं बताए, टी होता है T twenty match, T twenty जो हम लोग खेलते हैं, अर्थात टी हो गया आपका बीस नंबर, टी कितना हो गया बीस नंबर पे टी आता है, ठीक है, प्लेस वैल्यू। उसके बाद एक्स बताई दिया आपको चौबीस होता है, बाकी सारी चीजें आपको बता दिया। अब इसमें देखिए अगर मैं आपको कुछ भी पूछूं कि आप बताओ कि के कितना होता है, तो कैसे याद बोलेंगे, के से होता है किंग्स इलेवन पंजाब यानी कि के ग्यारह, एल कितना होगा के के बाद वाला बारह, ठीक है। उसी प्रकार से कुछ भी ओ, ओ कितना होता है, ओ यानी कि रसगुल्ला, ओ मेरा पंद्रह पे आता है, या तो E J O T O I यहां से भी आप याद रख सकते हैं, ओ मेरा पंद्रह पे आता है। उसी प्रकार से आप किसी का भी पूछे, एक्स, एक्स मेरा चौबीस पर आता है, ठीक है, क्योंकि दो बार काटेंगे दो बार, और चार को ये डिवाइड करेगा तो एक्स मेरा चौबीस, भी बोलेंगे तो भी मतलब विवाह होता है, हम दो हमारे दो यानी कि बाईस, हम दो और हमारे दो, ये बाईस पे आ गया। उम्मीद करें ये अल्फाबेट आपको याद हुआ होगा और अभी मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा, ठीक है। ये एक प्लेस वैल्यू आपको याद होना चाहिए, जो कि उम्मीद करें कि सब प्लेस वैल्यू याद हो गया होगा। अरे यही है खेल, इसी का सारा का सारा खेल है जो मैं आपको बताऊंगा आगे। उसके बाद देखिए एक चीज आपको ये पता होना चाहिए कि ऑपोजिट वर्ड की ऑपोजिट वर्ड भी आना चाहिए। ऑपोजिट वर्ड मतलब इस प्रकार से, अगर पहला वाला ए आ रहा है आगे से तो अंतिम देखिए जैसे ए मेरा एक नंबर पे आता है, एक नंबर, तो पीछे से एक नंबर पे कौन आता है, तो पीछे से एक नंबर पे आता है जेड। कौन आता है, जेड। जेड आता कि नहीं, पीछे से एक नंबर पे कौन आता है, जेड। तो ए का ऑपोजिट हो गया जेड, ठीक है, ए का ऑपोजिट हो गया जेड। पहले तो ये आप जान लीजिए। उसके बाद आपको एक चीज याद रखना, बहुत सुंदर सा शब्द है, उफ बाय लव, यू एफ, उफ बाय लव। ये शब्द क्या है, ये शब्द आपको इस प्रकार से बताता है कि उफ बाय लव का जो मतलब है एल ओ वी, इसका मतलब है कि यू का उल्टा हमेशा एफ होगा, यू का उल्टा हमेशा एफ होगा, ठीक है। और एक चीज तड़का चीज बताएंगे आपको, इसी अभी तुरंत बताएंगे, तुरंत। अभी देखिए यू, यू का उफ बाय लव आपको याद रखना है, उफ बाय लव, यू का मतलब हो गया यू, यू का उल्टा एफ, एफ का उल्टा यू, ठीक है, ये ऑपोजिट है। यानी कि आगे से यू कितने पे आता है आपको पता है, यू भी, यू मेरा आता है यहाँ पर इक्कीस पर, और एफ कितना आता है, एफ मेरा छह पर आता है। तो आपको इस तरीके से याद रख सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि आपको अभी आप बता देते हैं, आगे बताऊंगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर बाय है तो बाय, बाय का उल्टा हमेशा बी का उल्टा हमेशा वाई होगा और वाई का उल्टा हमेशा बाय, यानी कि ऑपोजिट। बी मेरा आता है दो पर और वाई आता है मेरा पच्चीस पर, ठीक है। अगर कभी भी ऐसा जरूरत पड़े तो आपको करने का जरूरत है, मतलब जरूरत पड़ता ही है मैक्सिमम टाइम। अब आगे देखिए उफ बाय लव, लव का मतलब एल का उल्टा हमेशा ओ होगा और भी का उल्टा हमेशा ई होगा, भी का उल्टा हमेशा ई होगा, ठीक है। उसके बाद आपको एक चीज और याद रखना, सट जी। जैसे लोगों को हम लोग रिस्पेक्ट देते हैं तो कभी कभार अपना सट को भी रिस्पेक्ट दे दीजिए। सट जी, S H I R T, S H I R T, सट जी, सट जी। इसको दो दो पेयर में बना लीजिए, दो दो पेयर में बना लीजिए, छह नंबर दो दो पेयर का बन जाएगा। और जैसे ही बनता है आप अपना काम स्टार्ट कर दे। एस का उल्टा हमेशा एच होगा, ठीक है, एस का उल्टा एच, एच का उल्टा S. I R, I R का मतलब होता है इंडियन रेलवे, ऐसे भी याद रख सकते हैं, या I R, I R या आर आई, ठीक है। उसके बाद जी टी यानी कि टी जी, जो भी बोले G T road, G T road में गाड़ी घुमावे गाना नहीं, जीटी रोड में, उस प्रकार से जीटी रोड, जी से टी मतलब जी, जी का उल्टा टी, टी का उल्टा जी। इसी प्रकार से और एक चीज है कि पीके जो मैंने किया, पी के जो मैंने किया, पहले आपको याद रखना उफ वाई लव, उसके बाद सट जी, उसके बाद पीके जो मैंने किया, ये याद हो जाएगा। पीके एक फिल्म है, यानी कि पी का उल्टा हमेशा क्यू होगा, क्या होगा, पी का उल्टा हमेशा की का उल्टा हमेशा के होगा। पी के, पी के को मूवी है तो आपके यहाँ से पता चल गया पी के का ऑपोजिट, ऑपोजिट नंबर है, तो आप यहाँ पर समझ गए। अब देखिए पी के जो क्यू, जो मतलब जे और क्यू को ले लीजिए, जो यानी कि जे का उल्टा क्यू होगा और क्यू का उल्टा जे। पी के जो मैंने यानी कि एम एन, एम एन हमेशा साथ में रहता है तो ये एक दूसरे का उल्टा होता है, एम का उल्टा एन, एन का उल्टा एम, ठीक है। पी के जो मैंने किया D W C X, D W, D W, D W यानी कि दूध वाला, दूध वाला, डी का ऑपोजिट डब्ल्यू, डब्ल्यू का ऑपोजिट डी, ठीक है, दूध वाला, सी एक्स, सी एक्स यानी कि सी का उल्टा एक्स, एक्स का उल्टा सी। ये होता है सभी 26 लेटरों का ऑपोजिट लेटर, ठीक है। अगर मान लेते हैं, अगर बाई चांस आपको ये चीजें याद नहीं हुआ, लेकिन आप याद रखेंगे ये चीज, ठीक है, कि पहला एक आपको याद रखना है उफ भाई लव के अंदर ये चीजें रिनोट हो रहा है, या तो सट जी याद रख लेंगे, या तो पी के जो मैंने किया, या तो फिर अंतिम क्या है, अंतिम है डी डब्ल्यू सी एक्स दूध वाला और साइकिल एक्स जो भी बोले, ठीक है। अब आपको एक चीज में मतलब बहुत तड़का चीज बता देता हूं, जैसे मान लेते हैं कि आपको जी का ऑपोजिट वर्ड चाहिए, ऑपोजिट क्या होगा आपको पता नहीं है, पता नहीं, लेकिन आपको जी का प्लेस वैल्यू 7 पता है, जी का प्लेस वैल्यू 7 पता है, तो 7 पता है, तो दोनों का ऑपोजिट जो वर्ड होता है उस दोनों को मिला करके टोटल का अंक जो है वो 27 होना चाहिए, ठीक है, वो 27 होना चाहिए। तब एक बात बताइए, जैसे जी यहां पर 7 पे है तो ऐसा क्या हम ऐड कर देंगे कि 27 बन जाए? तो बोलेंगे भैया 20 जोड़ दीजिए, तो 20 जोड़ देंगे तो 20 और 7 कितना हो गया 27, और 20 पर कौन आता है टी ट्वेंटी का मैच, यानी कि 20 पर टी आता है तो जीटी मिल गया। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? जैसे देखिए, जैसे यहाँ पर अगर मैं बात करूं, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर देखिए, जैसे मैंने ए आपको पता है, ए का ऑपोजिट क्या होगा आपको नहीं पता, लेकिन ए का ए का आपको प्लेस वैल्यू याद है, है कि नहीं? तो ए का प्लेस वैल्यू भी याद है, तो ए का प्लेस वैल्यू 1 हो गया। अब हमको 27 बनाना है टोटल मिला करके, टोटल इस दोनों का प्लेस वैल्यू और आगे जो भी ऑपोजिट में आएगा उसका वैल्यू को मिला करके 27 बनाना है, तो इसमें और कितना जोड़ना पड़ेगा कि 27 बन जाए? तो आप बोलेंगे भैया 26 जोड़ना पड़ेगा, 26 जोड़ना पड़ेगा, तो 26 जोड़ दिए, दोनों को जोड़ेंगे तो 27 हो जाएगा। और 26 पे कौन आता है? तो 26 पे जेड आता है, सबसे अंतिम लेटर। ये बात कितने आदमी को समझ में आ रहा है? जैसे मान लीजिए कि आपको कल के दिन पूछे जाए एम, एम का ऑपोजिट बताओ क्या होगा, तो आपको पता है एम कितने नंबर पे आता है? बोलेंगे बिल्कुल मैं तेरा हीरो, तो 13 पे आता है, 13। अब इसको 27 बनाने के लिए कितना देना पड़ेगा? इसको 27 बनाने के लिए और कितना जोड़ना पड़ेगा? तो बोलेंगे भैया 14 जोड़ दिए, 13 14 कितना हो जाएगा? 27 हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? तो उसी प्रकार से जे 14 मेरा कितने नंबर पे आ जाएगा? फिर 14 किस पे आता है? एन पे, तो एन का उल्टा एम, एन, इस प्रकार की चीजें। उम्मीद कर रहे समझ रहे होंगे चीजें जो भी मैं आपको समझाने का कोशिश कर रहा हूं। एक दो बार आपको प्रैक्टिस करना, बाकी सभी चीजें आपको याद हो जाएंगी, ठीक है। अब इसी का आपको प्रैक्टिस कराते हैं, देखिए कैसे प्रैक्टिस। ये देखिए लिखा है कि जिंदगी ने दगा दे दी है, किसी ने सजा दे दी है, पता नहीं क्या हुआ उन्हें, वो बेवफा वफा। भाई जो भी है छोड़िए यार, इसको हमें सिर्फ प्रैक्टिस करना है, ठीक है। इसको ऑपोजिट और नंबर लेटर दोनों करेंगे। सबसे पहले इसको करते हैं को, कौन किसका प्लेस वैल्यू में कितना आता है, ठीक है। तो जेड, जेड मेरा 26 पर आता, आई, आई मेरा 9 पे आता, ठीक है। एन, एन 14 पर आता है, डी, डी मेरा 4 पर आता है, ए, ए मेरा 1 पर आता है, जी मेरा 7 पे आता है, आई फिर 9 पे आता है। ये चीज मैं आपको समझाने का कोशिश कर रहा था, ठीक है। अब आगे देखिए, आगे देखिए, इस बात को समझेंगे। यहां पर हम चेंज करते हैं कलर को, ठीक है, आगे हो गया प्लेस वैल्यू। अब देखिए एन का मतलब होता है चौदह और ई का मतलब होता है पांच, ईजोटी के मदद से। एन मैं तेरा हीरो, इसके बाद में एन आता है ना, एम के बाद एन, तो उसी प्रकार से डी मेरा आता है चार पर, ए मेरा आता है एक, एक पर, जी सेवन यानी कि सात पर, ए फिर एक पर आएगा, फिर डी आ जाएगा चार पर, ई मेरा इजोटी पांच पर आएगा इजोटी की मदद से, फिर डी चार पर आएगा, आई मेरा नौ पर होगा, एच मेरा आठ पर होगा, ई मेरा पांच पर होगा, ठीक है। एच को ऐसे ऐसे कर देंगे तो आठ बन जाएगा, बनेगा कि नहीं बनेगा, उम्मीद करें समझ गए होंगे। अगला देखिए, अगला जैसे के, के किंग्स इलेवन पंजाब तो ग्यारह आ गया, ये आई, आई मेरा नौ पे आता है, एस, एस मेरा कितना पे आता है, बीस पर आता है, माफ कीजिए भाई एस उन्नीस पर आता है, ठीक है। अरे यार इधर क्या हो रहा है, एक सेकंड भाई, एक सेकंड, कहाँ थे हम, एस उन्नीस पर होता है, आई, आई फिर यहाँ पर नौ पे होता है, I know मैं जानता हूँ, I know, आई एक ऐसे आई होता है, एक ऐसे, तो इसके मदद से इसको नौ आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बात करेंगे, आगे बात करेंगे, एन नौ होता है, ई मेरा पांच पे होता है, एस उन्नीस पर होता है, एस मेरा उन्नीस पर होता है, ठीक है, ए मेरा एक पर होता है, जेड मेरा छब्बीस पर होता है, ए मेरा एक पे होता है, डी चार पर, ई पांच पर, डी चार पर, आई नौ पर, एच आठ पर, ई पांच पर, ठीक है। ये बात कितने आदमी को समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा, कितने आदमी को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। आगे देखिए, अब बहुत सारे, जैसे पी, पी मतलब प्लेट में रसगुल्ला ऐसे खाएंगे तो पंद्रह रुपया प्लेट में लेके खाएंगे तो सोलह, यानी कि पी सिक्सटीन बन जाएगा आपका, पी सिक्सटीन बन जाएगा। ए मेरा एक पे, टी मेरा टी ट्वेंटी मैच खेलते हैं बीस हो गया, ए मेरा एक पे, ठीक है। उसी प्रकार से एन मेरा आता है कितना पर, चौदह पर आता है, ए मेरा एक पे, आई मेरा नौ पे, के मेरा ग्यारह पे, वाई मेरा आपका पच्चीस पर, ठीक है, ए मेरा एक पर, एच मेरा आठ पर, यू मेरा इक्कीस पर, ठीक है, यू इक्कीस इक्कीस, उस प्रकार से एक मेरा एक पर, ए मेरा एक पर, यू मेरा इक्कीस पर, एन मेरा चौदह पर, एच मेरा आठ पर, ई मेरा पांच पर। ये लाइन आपको याद करना है, आपको याद नहीं, आपको प्रैक्टिस करना है इस तरीके से, जो भी अक्षर मिल जाए कहीं पे भी आपको बनाना है, ठीक है। अब इसका ऑपोजिट को भी देख लीजिए। अब अगर आप देखना चाहते हैं कि ऑपोजिट क्या बनेगा, देखिए ऑपोजिट को भी सेम तरीके से याद रखना है। देखिए जेड का जो यहाँ पर ऑपोजिट है, जेड का ऑपोजिट क्या होता है, ए टू जेड, यानी कि ए टू जेड होता कि नहीं होता, तो ए का उल्टा हमेशा जेड होता है, तो ए का उल्टा जेड, ए, तो ए का उल्टा जेड, ए जो है मतलब जेड का उल्टा होगा हमेशा ए, ए का उल्टा जेड, उसके बाद ए है तो ए का उल्टा जेड है, उसके बाद एम, तो एम क्या होता है, पी के जो मैंने किया, पी के जो मैंने किया यानी कि एम एन, एम एन, तो एम का उल्टा एन होगा, एन का उल्टा एम होगा, उसके बाद ए आ गया फिर, तो ए का उल्टा जेड होता है, एन का उल्टा एम होता है, और ए का उल्टा फिर जेड हो जाएगा। तो ये तो यहीं पर सिमट के रह गया, ऐसे मैंने कोई मतलब लिया नहीं था, हमने लिया कि आपको, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा है, जमाना खिलाफ हो मुझसे क्या फर्क पड़ता, क्या लाइन है, लेकिन इसको हम अपने तरीके से यूज करेंगे, ऑपोजिट वर्ड बना के यूज करेंगे, ठीक है। जैसे के, के का उल्टा क्या होता है, पी के फिल्म आपने देखा ना, तो के का उल्टा हमेशा क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा, तो पी हो गया। एच, एच मतलब क्या होता है, सट जी, सट जी आपको याद कराए थे, एच से सट जी, यानी कि एच मेरा, एच का उल्टा क्या हो जाएगा, तब एस हो जाएगा। उसके बाद आई, आई का मतलब होता है सट G S H I R I R I का उल्टा आर हो जाएगा। इंडियन रेलवे की बात कर रहे हैं, जैसे एल है, एल तो एल आपको क्या किए थे, एल आपको क्या याद कराया जाए, सट जी उफ बाय लव, तो एल का उल्टा क्या होता है, लव। देखिए ये एक बड़ी प्यारी शब्द है, ये एक बहुत प्यारा सा शब्द है एल ओ वी ई, लेकिन इसको आप एक रीजनिंग का जो कंसेप्ट है, रीजनिंग का कंसेप्ट छुपा हुआ है जो कि ऑपोजिट लेटर का बात करता है। किस प्रकार से, एल का ऑपोजिट हमेशा ओ होता है और ओ का ऑपोजिट हमेशा एल होता है। यू का भी, ये भी है, भी का ऑपोजिट हमेशा ई होता है, ई का ऑपोजिट हमेशा भी होता है। ये आपको काम आएंगे यहाँ पर। जैसे यहाँ पर देखिए लिखा है एल, एल का ऑपोजिट क्या होगा, एल ओ वी ई, तो यहाँ पर एल होगा, एल के लिए यहाँ पर एल के लिए क्या हो जाएगा, एल ओ होता है तो ओ आ जाएगा। उसके बाद ए, ए का ऑपोजिट जेड होता है, एफ, एफ का मतलब क्या होता है, उफ वाई, उफ U F, U F, U F, तो ये हो जाएगा। एच उसी प्रकार से एच है, तो हमने आपको एच क्या बताया, S H I R T सट जी, तो ये उल्टा एस का हो जाएगा, ठीक है। एस एच ओ, ओ क्या हो गया, ओ आ गया यहीं पे, लव पे आ जाएगा, तो ओ का उल्टा एल हो जाएगा, ओ का उल्टा एल हो जाएगा। कितने आदमी को ये बात समझ में आ रहा है, जमाना खिलाफ हो मुझसे क्या फर्क पड़ता है, क्या बात है। लेकिन इसको अपने तरीके से आप ऐसे बनाएंगे, जो भी चीजें आपको लग रहे हैं वो कीजिए, ठीक है। तो ये सारा चीज और यहाँ पर है, जैसे क्या, तो पी के यहाँ पर क्या है, के, के का उल्टा क्या होगा, पी, पी के, पी के मूवी देखे ना आप, वो वाई, वाई क्या बनेगा, देखिए उफ बाय लव, बी वाई, उफ यू एफ, उफ बाय लव आता है ना एक, आपको अभी अभी पढ़ा है, तो वाई का उल्टा बी और बी का उल्टा वाई, तो वाई का उल्टा बी, बी का उल्टा वाई। उसी प्रकार से ए का उल्टा जेड, जेड का उल्टा ए। उसके बाद एफ, एफ का मतलब क्या होता है बताओ, उफ बाय लव, यहां पर आप देख सकते हो उफ बाय लव, तो ये क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, एफ का उल्टा यू। उसके बाद क्या ए का जेड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए आर आया है, तो S H I R, R का मतलब इंडियन रेलवे, इंडियन रेलवे, तो I R का मतलब यहाँ आर है तो आई आ जाएगा। कोई किसी को समझ के आ गया फिर तो पी के फिल्म लगा देते हैं। ये पढ़ता है का जो ऑपोजिट वर्ड है वो आप कमेंट में डालेंगे और इसका जो प्लेस वैल्यू है वो भी आप डालेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करें ये सारी चीजें जो मैंने आपको समझाने का कोशिश किया है आज की इस क्लास के अंदर में, आपको ये प्लेस वैल्यू एक बार फिर से रिपीट मार देना, आपको सभी चीजें याद हो जाएगा जो मैंने आपको स्ट्रक्चर बता करके कराया। जैसे एच मैंने आपको बताया एट होता है, अगर ऐसे ऐसे मिला देंगे तो एट बन जाएगा। ऐसे आपको कॉपी में कर लेना है एक बार, इसलिए ताकि आपका ब्रेन में जो है उसका फोटो बन जाए। तो उम्मीद करें ये सभी चीजें आपको याद हो गया होगा। तो आज की क्लास कहीं पर समाप्त करेंगे, मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।